नमस्कार दोस्तों, मैं Prakash Kumar Saini practical Guru channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आज आपको बता रहा हूँ बजाज प्लेटिना के कार्बोरेटर की किस तरीके से सेटिंग करते हैं और सर्विसिंग करते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आप मैकेनिक हो मैकेनिक हो तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कार्बोरेटर किस तरीके से सर्विस करते हैं और उससे इंपॉर्टेंट है कार्बोरेटर की सेटिंग किस तरीके से करते हैं, एवरेज अच्छा मिले। यदि आपकी गाड़ी कार्बोरेटर की कब सर्विसिंग की ज़रूरत पड़ती है, यदि आपकी गाड़ी प्रॉपर तरीके से एवरेज नहीं दे रही और ब्लैक धुआं दे रही साइलेंसर से, तो आप कार्बोरेटर की सर्विस कर सकते हो। सबसे पहले सेटिंग करो, इसके बाद सर्विसिंग करो। अब इसके ऊपर कौन-कौन से पार्ट्स लगे रहते हैं उसके बारे में आज आपको बताता हूँ। इसके बाद इसको पूरा वर्किंग बताऊंगा, कौन से पार्ट्स का क्या काम रहता है। तो सबसे पहले आपको ये दिख रहा है, ये वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू रहता है, ये वाला स्क्रू रहता है, ये वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू रहता है। जब ये क्या करता है, एयर और पेट्रोल के प्रॉपर मिक्सचर तैयार करके भेजाता है। यदि इसकी सेटिंग प्रॉपर नहीं है तो गाड़ी प्रॉपर एवरेज कभी नहीं देगी। इसलिए कंपनी के अनुसार जो बजाज प्लेटिना का एवरेज जो कंपनी के अनुसार दिया गया, तो मेरे पास एक पूरा मैनुअल है, उस मैनुअल के अनुसार ही मैं जानकारी देता हूँ। मैं बजाज कंपनी में था तो वहाँ पर मैंने हर एक गाड़ी की ट्रेनिंग ली है, हर एक गाड़ी के मेरे को जानकारी है। तो ये वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू होता है, ये आरपीएम स्क्रू होता है। ये क्या करता है, आरपीएम माने रेस को बढ़ाने का काम करता है और कम ज़्यादा करने के लिए आरपीएम स्क्रू का यूज किया जाता है। कब करते हैं, मान लो हमारी गाड़ी ज़्यादा रेस दे रही तो उसको हम कम कर लो, और यदि कम रेस है और गाड़ी हमारी चलते चलते बंद हो रही है इसको थोड़ा सा बढ़ा लो, तो ये आरपीएम स्क्रू रहता है। अब मैं आपको इसको पीछे खोल के बताता हूँ इसके पीछे कौन-कौन से पार्ट्स रहते हैं। और इसका मैंने एक वीडियो बनाया दोस्तों सर्किट का, किस तरीके से कार्बोरेटर के सर्किट काम करते हैं, वो वीडियो ज़रूर देखना। ऐसे starting circuit, pilot circuit, progressive circuit और मेन सर्किट। तो जब भी आप कार्बोरेटर की सर्विसिंग करो तो आप इसको अच्छे से सर्विसिंग करना और इसके जो भी पार्ट्स रहते हैं, जो स्क्रू नट बोल्ट रहते हैं, उनको अच्छे से रखना है। तो सबसे पहले मैं इसको पीछे से खोल रहा हूँ तो इसके बताता हूँ। ये रहता है फ्लोट। फ्लोट क्या कर, काम करता है, इसके अंदर जो पेट्रोल आ रहा है वो फ्लोट की सहायता से रुक जाता है। फ्लोट ऐसे भरा जाएगा, पेट्रोल भरा जाएगा, इस तरीके से ये रुक जाएगा, पेट्रोल को रोक देगा। इसको कौन रोकता है, इसके नीचे एक नीडल लगी रहती है, मैं आपको बताता हूँ इसको खोलकर। ये नीडल रहती है, नीडल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। ये ये नीडल रहती है, ये ये पेट्रोल को सप्लाई को कम ज़्यादा करती है। यदि थोड़ा बहुत क्रैक हो जाता है तो पेट्रोल फैलने लग जाता है कार्बोरेटर के। यदि फ्लोट पंचर है तो भी पेट्रोल फैलने लग जाता है ड्रेनेज वाले इससे। यहाँ पर एक ये लगा रहता है ड्रेनेज, यहाँ से पेट्रोल गिरने लग जाता है यदि फ्लोट पंचर है। ये रहता है मेन जेट, ये रहता है पायलट जेट। तो मेन जेट को हम खोल लेते हैं, इसके बाद पायलट जेट को भी खोलेंगे। मैं आपको सारे के सारे पार्ट्स खोल के बताता हूँ। ये पायलट जेट रहता है, पायलट जेट का मेन काम रहता है जब स्टार्टिंग करते हैं तो पायलट जेट की के द्वारा ही एयर और पेट्रोल मिक्सचर जाता है। ये मेन जेट रहता है। अब इसको बढ़िया हवा के प्रेशर से साफ करना चाहिए। अब इनके बाद इसको हम खोल लेते हैं, वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू को और आरपीएम स्क्रू को भी खोल के अच्छे से इसकी सफाई कर लेते हैं। सफाई करने के बाद हवा का प्रेशर से इसको हमेशा साफ करना चाहिए। यदि आपके पास पंप है उसको दे दो कि उससे क्या रहता है, जिसके अंदर जितने सारे पैसेज रहते हैं वो आस खुल जाते हैं। कचरा होगा थोड़ा बहुत वो भी खुल जाएगा। इसके अंदर एक बाइसर लगा रहता है, ये गिर गया। ये छोटा सा बाइसर रहता है, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। कभी कभी सर्विस कराओ तो आप इसको भूल ना जाना, ये निकल जाता है, लेकिन कभी कभी लगाना मिस कर देते उसकी वजह से गाड़ी एवरेज नहीं देती है। अब इसको बढ़िया से इसके जितने सारे जेट रहते हैं उनमें कार्बोरेटर में पेट्रोल डाल लो बढ़िया, और इसके बाद एयर के प्रेशर से इसको साफ कर लो। तो मैं एयर के प्रेशर दे के आता हूँ। तो इस तरीके से एयर के प्रेशर से आप अच्छे से एयर का प्रेशर दे दो हर एक जेट के अंदर, मेन जेट, पायलट जेट, इधर भी सब जगह, और इसको अच्छे से फिर साफ कर लो। अब मैं आपको बताता हूँ ये किस तरीके से इसकी प्रॉपर सेटिंग करते हैं। सेटिंग वाला वीडियो ज़रूर देखना। इसको पायलट जेट, मेन जेट को हमने फिर टाइट कर दिया, पायलट जेट को टाइट कर दो। इसको देख लेना इसके अंदर कोई कचरा तो नहीं है, कचरा हो तो इसको अच्छे से साफ कर देना हवा के प्रेशर से। हवा का प्रेशर तो देना ही है सभी में, चाहे पायलट जेट हो मेन जेट हो। इसको अच्छे से ये टाइट कर देना है। अब आप फ्लोट लगाओगे, फ्लोट लगाने का तरीका रहता है, उसको आप लगाना। फ्लोट को इस तरीके से रखो, नीडल को यहाँ इस फ्लोट के अंदर इस तरीके से फंसा लो। फंसाने के बाद इस फ्लोट को आसानी से इसके अंदर रख दो। इसके बाद ये पिन रहती है, पिन को आसानी से इसके अंदर इस तरीके से फिट कर दो, और ये फिर आप इसको अंदर ये वाला पीछे से दो बोल्ट लगा कर टाइट करो। अभी मैं आपको एवरेज सेट करना बताऊं, बजाज प्लेटिना का एवरेज कंपनी के अनुसार किस तरीके से सेट होता है, क्योंकि मेन तो रहता है एवरेज। एवरेज यदि आपकी गाड़ी अच्छा देगी, क्योंकि एवरेज बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि आजकल मिडिल क्लास फैमिली वाले हम बिलोंग करते हैं, और एवरेज यदि नहीं मिलेगा तो गाड़ी तो हम उसको सही नहीं मानते। तो एवरेज बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो एवरेज किस तरीके से सेट होगा मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आप ये वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू रहता है, वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू के नीचे सबसे पहले ये बाइसर लगाओ। ये बाइसर लगा लिया। अब वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू को उसकी जगह पोजीशन पर आप फिट कर दो।
अब इसकी सेटिंग, इसको पूरा टाइट कर लो। मैं आपको इसकी सेटिंग यहीं पर बता देता हूँ। मैंने मैंने बजाज प्लेटिना का भी एवरेज सेट करने वाला वीडियो बनाया है, सी टी हंड्रेड का बनाया है। यदि आपने नहीं देखा तो वो भी देख सकते हो, लेकिन आप जब इसको देख लोगे तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद अपने गाड़ी का एवरेज सेट कर सकते हो। ये आरपीएम स्क्रू रहता है, मैंने उसको बताया कितना सेट करना है। आप सबसे पहले इसको टाइट कर लिया, इसको पूरा टाइट कर लो। अब ये कंपनी की रहती है, इसमें लिख रहा है बजाज प्लेटिना का कितना रहता है, तो मैं आपको बताता हूँ। इसको ध्यान से देखना, कभी कभी हाफ और वन में लफड़ा रहता है, तो ये आपको दिख रहा होगा ये स्लॉट कटा हुआ है, ये इसको हाफ घुमाना है ऐसे, दिख रहा। तो इसको मैं आपको बताता हूँ, बिल्कुल बिल्कुल टाइट कर लिया। अब इसको आधा घुमाओ, आधा हो गया जी, ये एक हो गया, डेढ़ हो गया, दो हो गया, ढाई हो गया। ढाई से थोड़ा सा ज़्यादा बनाना, थोड़ा सा ज़्यादा करना है आपको, तो ये बराबर एवरेज देगी। आप यकीन ना करोगे, जब मैं बजाज कंपनी में था तो मैं एवरेज सेट करता था तो कम से कम सत्तर अस्सी के लगभग एवरेज देती थी, और मैं एम टी आर बी से चेक करता था। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो thank you for watching this video. मैं Prakash Kumar Saini, thank you.